आपके यूट्यूब चैनल Finyoedge पे। IRFC Indian railway के ये एक ऐसा share है जिसने ज़बरदस्त रिटर्न दिया है इन्वेस्टर्स को। अभी फिलहाल स्टॉक में गिरावट बन रहा है। इस वीडियो में हम लोग IRFC को लेके डिटेल में समझेंगे, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों, वीडियो पे पूरा बने रहिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए share मार्केट से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। दोस्तों IRFC के share में फिलहाल अभी यहाँ पे एक दिन के अंदर 0.8% के आसपास गिरावट बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वही बात करते हैं एक हफ्ते के अंदर 4.4% का तेजी दिया, रिटर्न दिया है। और वही देख सकते हैं आप एक महीने के अंदर 45.4% के आसपास तेजी बनता हुआ दिखा है। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न IRFC के share ने दिया है कुछ ही महीने के अंदर इन्वेस्टर्स को। यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे IRFC rises लगभग 46.3% पास्ट मंथ्स आउट परफॉर्म किया है इस सेक्टर में, जो कि 46.2% के आसपास है परसेंटेज अगर देखते हैं यहाँ पे। फिलहाल यहाँ पे इसका जो ड्यूरेबिलिटी है IRFC का वो है 45 out of 100, valuation 44.8 out 44.8 he out of 100, momentum 74 है आउट ऑफ 100। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं 6 महीने के अंदर IRFC के share का हम लोग समझते हैं तो स्टॉक का प्राइस आप देख सकते हैं जहाँ पे 25, 26 रुपीज़ के आसपास चल रहा था, 25.60 फिर 26 रुपीज़। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो एक ज़बरदस्त बोल सकते हैं कि स्टॉक में तेज़ी बनाया था और share का प्राइस जो है 26 से 35 रुपीज़ तक बन गया था, 25 से 35 रुपीज़ तक ये share पहुंच गया था। उसके बाद फिर से यहाँ पे गिरावट बनता हुआ दिखा था, share का प्राइस लगभग 32 रुपीज़ के आसपास था। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो share का प्राइस 50 रुपीज़ के ऊपर पहुंच गया था। और वही बात करते हैं दोस्तों 3 मंथ्स के अंदर IRFC के share में थोड़ा बहुत यहाँ पे गिरावट बनता हुआ दिखा था, जहाँ पे लगभग share का प्राइस जो है आप बोल सकते हैं कि यहाँ पे 32 के पास पहुंचा, फिर से 35 रुपीज़ के आसपास पहुंचा। उसके बाद स्टॉक में जो है यहाँ से गिरावट 33 रुपीज़ के पास पहुंचा, उसके बाद एक गिरावट बनता हुआ दिखा है। तो ये share ने अगर आपने इसको मतलब 26, 27 के आसपास लिया है तो आपने देखा रहेगा कि स्टॉक में जो एक ज़बरदस्त तेजी बना है। फिलहाल यहाँ पे IRFC का जो रिजल्ट आया है Q1 का, उसमें देख सकते हैं जो टोटल रेवेन्यू है 18.7% का जंप देखने को मिला है। वही बात करते हैं जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है उसमें 26.6% का जंप हुआ है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 18.6% का हुआ है, EBITDA 18.7% का हुआ है। वही बात करते हैं दोस्तों जो इसका नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट उतना कुछ खास नहीं हुआ है, जहां पे 6.3% के आसपास गिरावट बनता हुआ दिखा है नेट प्रॉफिट में। टेक्निकली IRFC का share फिलहाल अभी यहाँ पे एक बुलिश लेवल बना रहा है।
टेक्निकली जो है IRFC का share देखते हैं तो यहाँ पे एक बुलिश लेवल बना रहा है। RSI indicator कह रहा है कि ये जो share है ना कि ओवरबॉट लेवल पे है ना कि ओवरसोल्ड लेवल पे, लगभग बोल सकते हैं कि दोस्तों ये share ओवरबॉट लेवल के आसपास है। मैकडी इंडिकेटर कह रहे हैं कि share बुलिश लेवल बना रहा है IRFC का share. यहाँ पे देखते हैं हम लोग यहाँ पे एक दिन के अंदर इस स्टॉक में जो लो प्राइस दिया है वो है 46.40 पैसे का और जो हाई प्राइस दिया है वो है 49 रुपीज़ का। वही बात करते हैं यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर जो लो प्राइस दिया है 44.85 पैसे का और जो हाई प्राइस दिया है 52.70 पैसे का। और वही दोस्तों देख सकते हैं एक महीने के अंदर 32.45 पैसे का लो प्राइस दिया है, हाई प्राइस दिया 52.70 पैसे का। अभी यहाँ पे देखते हैं इसका वॉल्यूम जो है IRFC के share का एक दिन के अंदर, यहाँ से देख सकते हैं कि BSE और NSE मिला के जो एवरेज है वो है 165.2 मिलियन का। डिलीवरी परसेंटेज 31.2% का है, डिलीवरी वॉल्यूम 51.6 मिलियन का है और एक हफ्ते के अंदर 180.5 मिलियन का BSE NSE मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है। 20.7% का यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज है, डिलीवरी वॉल्यूम जो है 37.3 मिलियन का है। वही दोस्तों देखते हैं यहाँ पे एक महीने के अंदर BSE NSE मिला के जो एवरेज है 185.3 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 22.1% का है, डिलीवरी वॉल्यूम जो है 41 मिलियन का। स्टॉक यहाँ से एक तेजी बना सकता है दोस्तों। अभी यहाँ पे देखते हैं मतलब जो प्रमोटर्स है, प्रमोटर्स के पास 86.36% के आसपास स्टेक है। और वही बात करते हैं जो FIS है, FIS के पास 1.15% का स्टेक था। FIS ने जो है स्टेक यहाँ पे घटा दिया है, 1.14% का स्टेक कर दिया है। म्यूचुअल फंड के पास 1.37% का स्टेक था, म्यूचुअल फंड के पास 0.77% का स्टेक है, तो म्यूचुअल फंड ने भी जो है स्टेक यहाँ पे घटाया है। अदर इंस्टीट्यूशन के पास 1.25% का स्टेक था, अदर इंस्टीट्यूशन भी देखते हैं यहाँ पे लगभग उतना स्टेक है अदर इंस्टीट्यूशन के पास 1.25% का स्टेक है अदर इंस्टीट्यूशन के पास। पब्लिक के पास 9.87% का स्टेक था और पब्लिक ने जो है स्टेक यहाँ पे जो है बढ़ा दिया है, 10.49% का कर दिया है। तो दोस्तों प्रमोटर्स के पास उतना ही स्टेक है, FIS ने स्टेक घटाया, म्यूचुअल फंड ने स्टेक घटाया, अदर इंस्टीट्यूशन के पास उतना ही स्टेक है और पब्लिक ने जो है स्टेक यहाँ पे थोड़ा बहुत बढ़ा दिया है। तो फिलहाल दोस्तों इसका देखते हैं IRFC का स्टॉक में अगर हम लोग इसको डिटेल में समझते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे कंपनी जो है IRFC एक मतलब बोल सकते हैं कि बहुत ही अच्छा खासा इसने प्रॉफिट ग्रो किया है ओवर लास्ट 5 इयर्स, जो कि 25.3% इसका देखने को मिल रहा है CAGR जो है over last 5 years. Company has been maintaining a healthy dividend pay out जो कि 30.7% के आसपास है। अभी यहाँ पे कुछ चीज देखने को मिल रहा है जहाँ पे कंपनी बोल सकती है कि has low interest coverage ratio, एंड वही बात करते हैं जो है इसका टैक्स रेट जो है वो कम है। कंपनी देख सकते हैं जो इसका कैपिटलाइजेशन है, इंटरेस्ट कैपिटलाइजेशन वो भी यहाँ पे जो है यूज़ कर रहा है, जो कैपिटलाइज कर रहा है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे IRFC का हम लोग देखते हैं, मतलब जो इसका रिजल्ट वगैरह आया है उसमें भी देखते हैं सेल्स ग्रोथ जो है IRFC का, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सेल्स ग्रोथ है 23,892 करोड़ से बढ़ के 24,944 करोड़ के आसपास देखने को मिला है। वही बात करते हैं एक्सपेंसेस जो 134 से बढ़ के 141 करोड़ के आसपास हुआ है। तो IRFC का share दोस्तों ये समझना है कि इंडियन रेलवे के फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ये कंपनी है और इसका बिजनेस जो है बहुत ही बढ़िया, आगे चल के स्टॉक में तेज़ी भी बन सकता है। सिर्फ ये ध्यान रखना है कि share में जब थोड़ा गिरावट बनता है तब खरीदेंगे तो हो सकता है कि इसमें एक मतलब जो है रिटर्न भी आपको ज़्यादा देखने को मिल जाए। अभी यहाँ पे share होल्डिंग का हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल में समझते हैं इन्फॉर्मेशन। तो share होल्डिंग में जैसे कि हम लोगों ने देखा है जो प्रोमोटर्स के पास जो है उतना ही स्टेक है, तो प्रोमोटर्स के पास यहाँ पे स्टेक मतलब जो है उतना ही रखा है। FIS ने जो है यहाँ पे थोड़ा स्टेक घटा दिया है। FIS के यहाँ पे देखते हैं तो FIS ने जो है यहाँ पे थोड़ा स्टेक घटा दिया है और यहाँ पे बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत जो स्टेक यहाँ से यहाँ पे FIS ने कम किया है। DIS की बात करते हैं तो DIS के पास जो है जो स्टेक था DIS ने भी थोड़ा बहुत स्टेक यहाँ पे घटा दिया है एंड पब्लिक ने जो है स्टेक यहाँ पे बढ़ा दिया। तो पब्लिक यहाँ पे एक अच्छा खासा इन्वेस्ट करके रखा है IRFC के share में। पब्लिक को लगता है कि ये share जो है मतलब IRFC का, क्योंकि इसका अगर देखते हैं IRFC के स्टॉक का अगर हम लोग डिटेल में समझते हैं, इसने मतलब कुछ ही महीने के अंदर IRFC के share जहाँ पे 25-26 रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक चल रहा था, उसके बाद ही ये स्टॉक में जो है एक ज़बरदस्त रिटर्न बनाया और उसके बाद थोड़ा अभी गिरावट बन रहा है। तो हो सकता है कि दोस्तों यहाँ से स्टॉक अभी जो इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है यहाँ से स्टॉक एक तेज़ी बना सकता है। तो फिलहाल अभी जो प्राइस चल रहा है उसमें अगर हम लोग देखते हैं तो हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा टारगेट प्राइस रख के फिलहाल अभी नहीं चलना चाहिए IRFC के share में। आपको क्या लगता है ज़रूर आप हमें कमेंट करके बताइए। और Disclaimer देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग बिल्कुल भी नहीं कहते कोई भी share आपको खरीदना चाहिए बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी आप कोई share खरीदते या बेचते हैं खुद से एक बार ज़रूर रिसर्च कर लीजिए। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए।